अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम करता हूँ आज की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कैसे आप लोग सिर्फ और सिर्फ अपने मोबाइल से अपनी passport size photo बना सकते हैं। एक, दस, पंद्रह, बीस जितनी चाहें आप लोग बना सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ अपनी आपने एक सेल्फी लेनी है ऐसे करके और एक वेबसाइट के ऊपर अपलोड करना है। वहाँ से वो वेबसाइट आपको उसकी वेब जो है passport size photo बना के दे देगी। बिल्कुल आसान सा प्रोसेस है। वीडियो को मुकम्मल लास्ट तक देखना है, कोई भी स्टेप मिस नहीं करना। वीडियो तरफ चलते हैं। वीडियो तरफ जाने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है अब्दुल रऊफ और आप देख रहे हैं इंटरेस्टिंग चैनल rauf kashmiri। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मजीद इस तरह की नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि बाज़ औक़ात हम किसी ऐसी जगह के ऊपर होते हैं यहाँ पर कोई studio वगैरह नहीं होता, तो आपको जो है फ़ोटो की ज़रूरत पड़ जाती है, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो की। तो आप लोग अपना क्या है, आपने सिंपल से अपने एक मोबाइल में सेल्फी बना लेनी है, ठीक है। अपने मोबाइल में का कैमरा यूज़ करके आपने एक सेल्फी बना लेनी है या एक फ़ोटो क्लिक कर लेनी है। फ़ोटो क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं मोबाइल की स्क्रीन ऑन कर देता हूँ। आपने करना क्या है, क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र में आपने लिखना है cup cut out pro, okay. Cut out pro के ऊपर आपने लिखना है। उसके ऊपर सबसे पहले नंबर वाली वेबसाइट आ जाएगी cut out pro dot com. इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे इसके ऑप्शंस मिल जाते हैं, लेकिन आपने क्या यूज़ करना है, सिर्फ और सिर्फ passport size photo बनानी है। तो आपने यहाँ पर नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपने ढूंढ लेना है कि passport size photo का ऑप्शन कहाँ पर है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपको ऑप्शन नज़र आ जाता है passport photo maker. इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पर ये बोलेगा कि अपनी एक फ़ोटो अपलोड कर लें। जो फ़ोटो आपने खींची होगी अपने मोबाइल से वो फ़ोटो आपने यहाँ पर अपलोड कर लेनी है। तो चलें जल्दी से मैं यहाँ पर एक फ़ोटो अपलोड कर लेता हूँ। जैसे आप लोग फ़ोटो अपलोड करेंगे उसके बाद ये थोड़ी सी लोडिंग लेगी। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये मेरी फ़ोटो बन चुकी है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है फ़ोटो कौन सी आपने साइज़ यहाँ पर देख लें। फ़ोटो आपने यहाँ पे किसके लिए चाहिए, यहाँ पर पूरे साइज़ लिखे हुए हैं, हर कंट्री का डिफरेंट साइज़ लिखा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपका कंट्री है वो आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ जी, यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग अपने जो कपड़े वगैरह हैं वो भी चेंज कर सकते हैं। आपने करना क्या है, यहाँ पर शर्ट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने यहाँ पर देखें यहाँ पर आपको बहुत सारे सूट वगैरह मिल जाते हैं, जो भी आपको सही लगता है आपने वो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद ये थोड़ी सी लोडिंग लेगी। लोडिंग लेने के बाद आपकी जो फ़ोटो है उसके ऊपर ये सूट है वो बिल्कुल फिट कर देगी, ठीक है। आप कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सूट हमारा बिल्कुल फिट हो चुका है। उसके अलावा आप अगर आप लोग यहाँ से background वगैरह भी चेंज करना चाहें तो वो भी यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से आप लोग background वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। जो आपने रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। बहुत सारी जगह पे जो वाइट background ही चलता है तो यहाँ पर मैं वाइट ही रखूँगा। उसके बाद आपने करना क्या है, यहाँ पर डन के ऊपर क्लिक करना है। डन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग नीचे डाउनलोड एच डी क्वालिटी में आपको ऑप्शन नजर आ जाएगा। आपने करना है इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर जो है एक जीमेल के ऊपर एक ही जो है आपको फ़ोटो एडिट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग बार बार जीमेल वगैरह चेंज करेंगे तो जितनी चाहे मर्ज़ी आप वहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर फ़ोटो आपकी हो जाएगी। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपकी फ़ोटो जो है एडिट होने के बाद किस तरह की हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, जब आप लोग फ़ोटो बनाएंगे तो आपकी फ़ोटो कुछ इस तरह की होगी, ठीक है। लेकिन आपने करना है कि आपको मैंने एक एक एप्लीकेशन के बारे में बताया था, रिमनी रिमनी एप्लीकेशन के ऊपर जाकर आपने इसकी जो थोड़ी सी एच डी क्वालिटी में चेंज कर लेना है। वो कैसे करना है, आपने सिंपल से जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में, आपने वहाँ पर जाकर ये वाली एप्लीकेशन जो है रिमनी ये डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपने वही फ़ोटो जो है आपने एडिट किया था वो फ़ोटो आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये बोलेगा तो आपने यहाँ करना है मल्टी रिजल्ट्स के ऊपर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, ये आपकी जो फ़ोटो है बिल्कुल क्लियर कर देगी, इसमें कुछ पिक्सल वगैरह ऐड करेगी, अगर ज़्यादा पिक्सल रिमूव कर देगी, पूरी सेटिंग इसकी कर देगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले हमारी फ़ोटो किस तरह थी, अब हमारी फ़ोटो किस तरह हो चुकी है। बस इतना सा काम करना है, आपने यहाँ से डाउनलोड कर लेनी है, आपकी फ़ोटो है जो वो रेडी हो चुकी है, आप किसी भी जगह पे इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोग प्रिंट कराना चाहते हैं तो किसी भी स्टोर जो है प्रिंटिंग कॉपी प्रिंटिंग की शॉप पे जाकर वहाँ से प्रिंट भी कर सकते हैं। बिल्कुल आसान सा प्रोसेस है, कोई तरह मुश्किल काम नहीं है। अगर फिर भी आपको नहीं आता तो आप मुझे Instagram पे अपनी फ़ोटो भेज सकते हैं, मैं आपको करके दे दूंगा। तो मज़ीद मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। उम्मीद करूँगा आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर फिर भी किसी को कुछ क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।